पुराने ज़माने की बात है। दूर किसी जंगल में पक्षियों का राजा एक कौवा हुआ करता था, जिसका नाम कालू था। कालू कौवे की सात बेटियाँ थीं और उसकी पत्नी कुछ अरसा पहले ज़्यादा भोजन खा लेने के कारण मर गई थी। राजा कालू कौवे की छह बेटियाँ एक जैसी ही थीं, परंतु उसकी सातवीं बेटी, जिसका नाम नीलो था, दूसरी अपनी छह बहनों से थोड़ी अलग थी। एक दिन कालू कौवे का वज़ीर कबूतर दरबार में आता है और कालू कौवे से कहता है,
राजा जी, आप हमें ये बता दें कि अगर आप बीमार हो गए या फिर मर गए तो आपके बाद हम अपना राजा किसे बनाएँ? कबूतर, तुम क्यों चिंतित हो? मेरा बेटा नहीं है तो क्या हुआ? मेरी सात बेटियाँ हैं और अब सातों ही जवान हैं। इनमें से किसी एक को आप अपनी रानी बना लेना। गुस्ताखी माफ राजा जी, इसके लिए हमें आपकी सातों बेटियों की परीक्षा करना होगी और जो बेटी आपको सबसे ज़्यादा प्यार करती होगी हम उसे ही अपनी रानी बनाएँगे। परीक्षा वो कैसे करेंगे हम? ये आप मुझ पर छोड़ दें।
फिर दूसरे रोज कालू राजा अपनी सातों बेटियों को बुलाता है और कबूतर उनसे सवाल करता है।
सबसे छोटी, पहले आप बताएँ कि आपको अपने पिताजी से कितना प्यार है?
मुझे अपने पिताजी से रसगुल्लों से भी ज़्यादा प्यार है।
देखा देखा कबूतर, मेरी छोटी मुझसे कितना प्यार करती है।
फिर कबूतर कालू की दूसरी बेटी से सवाल करता है।
बिल्लो, अब आप बताएँ, आपको अपने पिताजी से कितना प्यार है? मुझे अपने पिताजी से गुलाब जामुन से भी ज़्यादा प्यार है। मैं ना कहता था, मेरी सातों बेटियाँ मुझे एक दूसरे से बढ़कर प्यार करती हैं।
ऐसे ही कबूतर कालू जी की छह बेटियों से सवाल करता है, जो अपने अपने जवाब देती हैं। फिर बारी आती है कालू की सातवीं बेटी की, जो दूसरी सब बेटियों से अलग थी।
नीलो, अब आप बताएँ कि आपको अपने पिताजी से कितना प्यार है?
मुझे अपने पिताजी से नमक जितना प्यार है।
नीलो, क्या? क्या तुम्हें मुझसे नमक जितना ही प्यार है? तुम सबसे अलग इसलिए हो कि तुम मुझे प्यार नहीं करती। भला नमक की भी औकात है। अब मुझे पता चला, तुम तो प्यार ही नहीं करती हो मुझे। कबूतर, मेरे बाद मेरी छोटी को मलका बना देना, क्योंकि छोटी मुझे रसगुल्लों जितना प्यार करती है और मुझे भी रसगुल्ले बहुत पसंद हैं। और राजा जी, इस नीलो का क्या करें जो आपसे नमक जितना प्यार करती है?
इसे मेरे राजे से दूर कहीं वीराने में छोड़ दो ताकि इसे पता चले कि पिताजी से प्यार नमक जितना नहीं करते बल्कि ज्यादा करते हैं।
नीलो खामोश रहती है और उल्लू सिपाही नीलो को दूर वीराने में ले जाते हैं और उसे ले जाकर वीराने में छोड़ देते हैं।
पिताजी, आप क्या जानो मुझे आपसे कितना प्यार है। क्या प्यार भी कोई बता सकता है कि मुझे कितना है? मैं तो आपसे अपनी जान से भी ज़्यादा प्यार करती हूँ, परंतु आप राजा हो और आपको इतना ही नहीं पता कि छोटी सी छोटी चीज़ भी अपनी अहमियत रखती है। क्या इस दुनिया में मीठा ही सब कुछ है?
कालू की बेटी नीलो बैठी ऐसे सोच रही थी और रो रही थी।
मैं तुम में सबसे ज्यादा प्यार करती हूँ पिताजी को, रसगुल्लों जितना। और बहनों, पिताजी अपने बाद मुझे रानी बनाएंगे। ये तो समय ही बताएगा कि कौन रानी बनेगी।
ऐसे ही समय गुजरता गया और राजा कालू कौवा अपनी सातवीं बेटी नीलो के बारे में भूल जाता है कि कोई नीलो भी उसकी बेटी थी। नीलो भी वीराने में रहना सीख लेती है। वो भोजन इकट्ठा करना सीख लेती है, खाना बनाना सीख लेती है। अब तो वो आग भी जला लेती है। वो बहुत बुद्धिमान और रहमदिल थी। एक दिन किसी दूसरे जंगल का एक राजा, जो एक तोता था, फिरते फिरते उस वीराने की तरफ आ जाता है। वो बहुत प्यासा था। सामने वीराने में एक घर देख तोते के सैनिक उस घर के दरवाजे पर जाकर आवाज देते हैं।
कोई है इस घर में? हमारे राजा जी को प्यास लगी हुई है। कोई है जो हमारे राजा जी को पानी पिलाए?
वो घर नीलो कवि का था।
राजा जी, आप यहाँ कैसे? यहाँ तो मेरे जैसे बदकिस्मत पक्षी रहते हैं। मैं शिकार करता हुआ दूर निकल आया था, प्यास लगी तो यहाँ आ गया।
फिर नीलो कौवी तोते राजा को पानी देती है। तोता पानी पी लेता है।
आपने खुद को बदकिस्मत कहा, मैं पूछना चाहूँगा कि आपने ऐसा क्यों कहा? आज से साल पहले मेरे पिताजी ने मुझे अपने घर से निकाल दिया क्योंकि मैंने कहा था कि पिताजी आप मुझे नमक जितने प्यारे हैं। मैं सब समझ गया, आप अपने पिताजी को ये बताना चाह रही थी कि हर छोटी चीज अहमियत रखती है।
नीलो की बुद्धि से तोता राजा बहुत प्रभावित हुआ और वो नीलो को अपने साथ ले जाता है।
नीलो, क्या कभी आपके पिताजी ने आपसे मिलना नहीं चाहा? अगर पिताजी मिलना चाहते तो मुझे ढूंढ लेते। आपकी तरह वो भी राजा हैं, वो सब कर सकते थे।
मैं चाहता हूँ कि मैं आपके पिता को बुलाऊं और उसे एहसास दिलाऊं कि आप भी उन्हें इतना ही प्यार करती हैं जितना उनकी दूसरी बेटियाँ उनसे प्यार करती हैं।
ऐसा सोचते हुए तोता राजा अपने जंगल में एक बड़ी दावत रखता है और नीलो के पिता कालू राजा को भी उस दावत में बुलाता है। कालू राजा भी अपने वजीर कबूतर के साथ दावत खाने आ जाता है। नीलो एक जगह छुप जाती है। सबको खाना दिया जाता है।
वाह वाह, इतना स्वादिष्ट खाना मैंने कभी जिंदगी में नहीं खाया। क्या मजे की बिरयानी है। क्या दावत है राजा जी, ऐसे स्वादिष्ट खाने मैं पहली बार खा रहा हूँ।
परंतु कालू राजा खामोश था, क्योंकि नीलो जो कालू की बेटी थी, उसने अपने पिताजी के खानों में नमक नहीं डाला था।
क्या स्वाद, ये तो कोई बेकार का खाना है। भला नमक के बिना भी कोई खाने का स्वाद है, सब बेकार है।
ये सुनकर कालू राजा की बेटी नीलो अपने पिताजी के सामने आती है।
पिताजी, याद करें, उस दिन इसी नमक के कारण आपने मुझे घर से निकाल दिया था। मैं वही नीलो हूँ, आपकी बेटी। नीलो, नीलो, क्या तुम जिंदा हो?
हाँ पिताजी, मैं आपको उस दिन भी ये एहसास दिलाना चाहती थी कि अपने राज्य में छोटे से छोटे पक्षी का भी इतना ही मुकाम है जितना बड़े का, और इसीलिए मैंने आपको ये कहा कि आप मुझे नमक जितने प्यारे हैं, ताकि आपका ध्यान छोटी सी छोटी चीज पर भी जाए।
कालू कौवा अपनी बेटी की बुद्धि को देखकर बहुत खुश था। मैं भी इस जंगल का राजा हूँ और मैं चाहूँगा कि आप अपनी बेटी की शादी मुझसे कर दें। मैं भी किसी ऐसी ही बुद्धिमान पक्षी की खोज में था।
फिर नीलो की शादी तोते राजा से हो जाती है और कालू राजा को पता चलता है जिस बेटी को उसने पागल समझकर घर से निकाल दिया था वो बाकी सब दूसरी बेटियों से ज्यादा बुद्धिमान थी। उस दिन के बाद कालू कौवा सब छोटे बड़ों को एक नजर से देखता है।
चलो चलो सब जल्दी करो, जल्दी करो, अगर कोई यात्री रह गया है तो जल्दी से आ जाए। शिप के चलने में समय बहुत थोड़ा रह गया है। ये मेरा कुछ सामान भी साथ ही जाएगा। ये सामान ज्यादा है, कैप्टन से इजाजत लेना होगी। हम दो पक्षी हैं, एक मैं और एक मेरा कालू जी, तो फिर सामान भी तो दो पक्षियों का ही होगा। मैं कैप्टन से पूछ लूं। कैप्टन, ये कौवा और कौवी का सामान ज्यादा है, इनका क्या करना होगा?
ये कौवे कब मानेंगे और समय भी नहीं है, इन्हें करने दो जो कर रहे हैं।
देखा बड़ी चोंच वाले तोते, मिर्ची खा खा कर तुम्हारा मुंह भी मिर्ची जैसा हो गया है। कैप्टन जी को कौवों की शान का पता है। ऐसा कहते हुए कौवा और कौवी भी उस जहाज में चले जाते हैं।
सब यात्री पूरे हो गए हैं। हमारा ये सफर सुंदर नगर से सागर वाले जंगल तक का होगा और हम कल सुबह होने से पहले पहले अपनी मंजिल पर पहुंच जाएंगे।
और फिर जहाज वहां से चलता है।
कालू जी, क्या मुझे वो सामने वाली सीट नहीं मिल सकती? अगर कबूतर को मिल सकती है तो तुम्हें क्यों नहीं? चलो कबूतर को भगाते हैं हम यहाँ से।
कबूतर जी, गहरे सागर में जा रहे हो, पास में पानी ही पानी है और तुम्हारी आंखें फिर भी गंदी हैं। जाओ और जाकर सागर में अपना मुंह धो लो।
अपने काम से काम रखो, मेरी आंखें जैसी भी हैं ठीक हैं, तुम्हारी तरह काली नहीं है। जैसे बाहर से काले वैसे ही अंदर से काले, काले कौवे कहीं के।
सीधे से ये सीट मुझे दे दो, नहीं तो सिक्योरिटी को बुलाकर छीन लूंगी।
ऐसे कैसे दे दूं, मैं अपनी सीट नंबर पर बैठा हुआ हूँ।
तोते तोते इधर आओ, पहले तो बड़ा शोर कर रहा था, सामान ज्यादा है, अब मुझे ना सामने वाली सीट भी लेकर दो। हमने दूसरे गरीब पक्षियों से दो दाने चावल ज्यादा दिए हैं।
रोको इस जहाज को, रोको, ऐसे हम किसी को भी सफर नहीं करने देंगे।
रानो चिड़िया जो थोड़ी दूर बैठी हुई सागर की लहरें देख रही थी, वो भी शोर सुनकर वहां आ जाती है। कबूतर भैया, आप गोरी को यहाँ बैठ लेने दें, हम वहाँ जाकर बैठ जाते हैं।
लो बैठ जाओ, इसी सागर में डूबकर मरोगी तुम काली चुड़ैल।
तुम मरो डूबकर, मैं क्यों? कबूतर वहाँ से चिड़िया के साथ थोड़ा दूर जाकर बैठ जाता है।
यहाँ ठीक है, यहाँ से रात के समय देखने में बहुत मजा आएगा जब आसमान पर सितारे होंगे।
अपनी बहन के पास दो दिन के लिए जा रही हूँ मैं, मेरी बहन के बेटे की शादी है। मामा तो मान ही नहीं रही थी, मैंने ही मनाया मम्मा को शादी पर जाने के लिए।
मेरी पत्नी सागर वाले जंगल गई हुई थी कि रास्ते बंद हो गए, बस यही एक समुद्री रास्ता खुला था, उसे लेने जा रहा हूँ मैं।
ये गोरी और कालू कहाँ जा रहे हैं?
इनके पास चोरी किया हुआ बहुत भोजन है, ये आवारा ही फिरते रहते हैं।
अभी रात होने वाली है, जिस जिस पक्षी ने भोजन करना है कर ले, इससे आगे सागर में लहरें तेज हैं, भोजन करने में दिक्कत भी आ सकती है। फिर सारे पक्षी अपना अपना भोजन करने लग जाते हैं।
मम्मा, मुझे तो कोई फल खाना है।
ये ले बेटा, आप ये अमरूद खा लें और मैं ये दाने खा लेता हूँ।
जग्गू, तुम भोजन करके अब सो जाना। मैं और आपका पापा थोड़ा घूम फिर कर जहाज़ देखेंगे।
मम्मा मम्मा, हम कब तक सागर वाले जंगल पहुँच जाएँगे?
सारी रात लग जाएगी और सुबह होने के साथ ही हम पहुँच जाएँगे। रात भी हो जाती है। सागर में रात का समय तो बहुत सुंदर लग रहा था। आसमान पर सितारे चमक रहे थे।
अब बैठ जाओ जाकर अपनी सीट पर। अब यहाँ क्या करने आई हो? क्या यहाँ से भी उठाना है मुझे?
मैं तो देखने आई थी कि क्या बातें कर रहे हो चिड़िया और कबूतर। गोरी बहन, आप कहाँ जा रहे हैं? तुम्हारे भैया कालू जी ने एक बिज़नेस स्टार्ट किया है, उसी सिलसिले में हम जा रहे हैं सागर वाले जंगल। मेरा तो ये पहला सफ़र है सागर में, मुझे बहुत अच्छा लगा ये पहला सफ़र। जैसे जैसे रात गहरी होती है, सब यात्री सो जाते हैं।
अब तो दूर तक कोई खतरा नहीं है, मैं भी थोड़ी देर आँख लगा लेता हूँ।
ऐसे कहते हुए तोता भी सो जाता है। उनका जहाज़ तेज़ी से आगे बढ़ रहा था। कैप्टन चील को तो कोई फिक्र ना थी, क्योंकि तोता आने वाले रास्ते की जानकारी के लिए बैठा हुआ था। वो कैप्टन चील ये नहीं जानती थी कि उनका जहाज़ तो तेज़ी से सागर में एक बड़े आइसबर्ग की तरफ़ बढ़ रहा था।
अरे ये क्या है? क्या है ये? ये तो बड़ा आइसबर्ग है। कैप्टन, कैप्टन, जहाज़ को 90 डिग्री पर मोड़ दे। आगे बड़ा आइसबर्ग है, बड़ा आइसबर्ग है आगे।
तोते, जल्दी से इंजन बंद करो, सब इंजन बंद कर दो। इतने कम समय में जहाज़ को मोड़ना बहुत मुश्किल है। इंजन बंद हो जाते हैं, परंतु जहाज़ तो उस बड़े आइसबर्ग से टकरा जाता है और जहाज़ का एक हिस्सा टूट जाता है। सब पक्षी भी उठ जाते हैं।
अरे ये क्या हो गया? हमारे जहाज़ में तो पानी आ रहा है और ये ज़ोर की आवाज़ कैसी थी?
मुझे लग रहा है हमारा जहाज़ टूट गया है।
सब पक्षी फ्लोर पर आ जाएँ, सब इकट्ठे हो जाएँ। हमारे साथ बड़ी दुर्घटना हो गई है, हमारा जहाज़ टूट गया है, हमारी जिंदगियाँ खतरे में हैं।
कुकू, जल्दी चलो बेटा, जल्दी चलो। मम्मा, क्या होने वाला है? सब इतने परेशान क्यों हैं? पहले तो ऐसा ना था। आप चलें, वहाँ दूसरे पक्षियों के पास चलें।
ये हमारी ज़िम्मेदारी है कि आपको सच बताया जाए। हमारा जहाज़ थोड़ी ही देर में डूब जाएगा। पानी बहुत तेज़ी से हमारे जहाज़ के अंदर आ रहा है।
बच्चों की रक्षा करना होगी हमें, बच्चों को पहले बचाना होगा। कैप्टन, आपके पास कितनी लाइफ जैकेट्स हैं? पांच पांच लाइफ जैकेट्स हैं। जिनके बच्चे हैं वो अपने अपने बच्चों के लिए लाइफ जैकेट्स ले लें और उन्हें सागर में उतार दें।
चिड़िया को भी एक लाइफ जैकेट मिल जाती है। गोरी भी एक लाइफ जैकेट ले लेती है।
कालू जी, क्या अब हम मर जाएंगे? हम नहीं, सब मर जाएंगे, सब मर जाएंगे।
मनहूस कबूतर, अब खुश हो? मुझे बोल रहे थे कि डूब कर मरोगी, अब सब मरेंगे, सब मरेंगे अब।
कैप्टन, ये ले, इस थैली में सौ दाने हैं, पूरे सौ दाने, गिन लेना और हमें एक लाइफ जैकेट और दे दें, हम मरना नहीं चाहते।
खुदगर्ज कौवे सब डूब रहे हैं और ये सौ दाने मरने के बाद मेरे किस काम आएंगे, इन्हें अपने पास ही रखो। मम्मा चिड़िया अपने बेटे को लाइफ जैकेट पहना देती है और सब छोटे पक्षी सागर में उतार दिए जाते हैं। मम्मा, मम्मा, मैं आपको ऐसे छोड़कर नहीं जा सकता। हम दोनों मर जाएंगे बेटा। एक माँ अपने बेटे को मरता नहीं देख सकती। आप जाएं, भगवान आपकी रक्षा करेगा। आप हमारी चिंता ना करें, आप जाएं बेटा।
चिड़िया, क्या पता था ये सफर हमारा आखिरी सफर होगा।
कबूतर भैया, अगर समय का पहले से पता हो तो फिर ऐसा सब क्यों हो?
कालू जी, क्या अब हम सच में मर जाएंगे? हाँ गोरी, मरने से पहले अपने पापों की भगवान से माफी मांग लो और चुप कर जाओ।
कबूतर, मेरे कबूतर, मुझे माफ कर दो। अब हम सब मरते समय एक साथ मरेंगे और सब पुरानी बातें भुला देंगे।
गोरी, मैंने कभी कोई बात दिल में नहीं रखी, जो हुआ मैं सब भूल गया।
कैप्टन, कैप्टन, सिग्नल मिल गए, राब्ता हो रहा है पास वाले जहाज से।
सोने सोने, जहाज डूबने ही वाला है, समय बहुत कम है, हमें मदद दो, हमें मदद दो।
सब पक्षियों की नजरें सागर में थीं। फिर दूर से एक लाल रंग की लाइट नजर आती है जो उनकी तरफ बढ़ रही थी।
मदद पहुंच गई, मदद पहुंच गई, हम बच जाएंगे, हमारी जिंदगियां बच गईं।
कबूतर, थोड़ा पीछे हो जाओ, पहले मैं बैठूंगी दूसरे जहाज में। गोरी बहन, अभी अभी तो आप कबूतर से माफी मांग रही थी और अब फिर से लड़ने लग गई हो। क्योंकि अब हम बच गए हैं, हम बच गए हैं। चिड़िया बहन, मेरी मानो तो कबूतर को इसी जहाज में रहने दो, इसी बहाने कबूतर नहा तो लेगा। फिर वो सब खुशी खुशी दूसरे जहाज में एक साथ अपना सफर शुरू करते हैं।